नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट असलाम अलेकुम नई सुभा के इंडिपेंडिन्ट लिविंग प्रोग्राइम के और्डियो लेर्निंग टिटोरियल्स के साथ मैं हूं इस तुड्रानी आज हम बनाना सीकhenगे कस्टरडड कस्टरडड बनाने के लिए हमें जन अज़जा की जरूरत हैं उन में शामिल हैं दूद्र एक किलो कस्टर्ड एनी फ्लेवर 4 टेबल स्पून चीनी 6 टेबल स्पून बदाम 2 टेबल स्पून पिस्ता 2 टेबल स्पून पिसा हुआ खोपरा 2 टेबल स्पून जैली पाउडर एनी फ्लेवर 1 पैकेट पानी 2 कप तरकीब सबसे पहले एक कप पानी में जैली डाल कर तीन मिनट तक पकाएं और मुस्तकिल चमच चलाते रहें फिर इसे गहरी प्लेट में डाल कर जमाने के लिए रख दें अब इतनी देर में दूद को उबाल लें अब एक कप पानी में कस्टड घोल लें और फिर दूद में डालते जाएं और लकडी के चमच से चलाते जाएं जब कस्टेट गारा होने लगे तो इसमें चीनी डालें और फिर इसे चमच चलाते हुए मदीद 5 मिनट के लिए पकाएं और चूला बंद कर दें फिर एक बॉल में निकाल कर इसे ठंडा होने के लिए रख दें फिर इस पे बदाम, पिस्ता और पिसवा खोपड़ा चुड़क दें और जैली की कटिंग करके इसे भी उपर से सजा दें मदेदार कस्टेट तयार है अब आप इसे इंजॉय करें ये थी हमारी आज की रेसिपी, अगली रेसिपी में फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए अल्ला हाफिज ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानिब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए ये डिस्क्रिप्चर में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए